मंडी चिला परिश्यत अधिक्ष पूर्ण स्वास्ते मंत्री कॉल सिंग ठाकुर की बेटी चमपा ठाकुर के खिलाब भास्पा के सदस्यों की ओर से आविस्वास परस्ताब लाया गया जिसके चलते परदेश की दूसरी सबसे बड़ी मंडी चिला परिश्यत भी अब कॉंग कर दिया था लेकिन अब की बार बामपंथी सुदस्यों ने अविस्वास परस्ताव के विरोध में मद्दान किया लेकिन बामपंथियों का समर्थन भी चमपा ठाकुर की कुरसी नहीं बचा पाया। पूरन ठाकुर अब कॉल सिंग ठाकुर की बेटी की कुरसी चेनने में भासपा का साथ दे रहे हैं। अविस्वास परस्ताव राने के संबर्द संधरब में हुई बैटक में 21 सदस्यों ने भाग लिया था जिसमें कली राम भी शामिल थे। पूरन ठाकुर ने कहा कि अविस्वास परस्ताव उनकी अधिक्सता में हुआ जिसकी रिपोर्ट डीसी मंडी को सौंब दी जाएगी। के बाद ने अधिक्ष के चेन को लेकर होने वाले मद्दान की तिथी उपायुक्त मंडी द्वारा तै की जाएगी। उधर अविस्वास परस्ताव के कारण जिला परस्त अधिक्ष पस से छुटी जाने के बाब सूद चमपा ठाकुर ने अभी हार नहीं मानी और मद्दान से पूरव चुनाव जीतने का दावा पेश किया है। अविस्वास परस्ताव का प्रती क्रिया जाहिर करते हुए वरिस्ट कॉंग्रेसी नेता पूरव स्वास्ते मंत्री कौल सिंग ठाकुर की बेटी चमपा ठाकुर ने कहा कि छोटे कारेकरताओं से लेकर मुख्यमंती जैराम ठाकुर तक जिला परिशत की कुरसी के लिए भा प्रहुमत सावित करेंगी और भास्ता को मूं की खाने पड़ेगी। प्रस्ताब के पॉप्य उन्हों ने सुपी। उस पर चर्चा के लिए 26 तार्क थैकी थी। तो कुल 34 दस्यों ने अपने मत्र का प्रिव किया। 34 दस्यों ने अविश्वास प्रस्ताब के पक्षमें मत्रान किया। और 14 दस्यों ने अविश्वास प्रस्ताब के विरोध में अपना मत्रान किया। तो फिर 6 मतों से Holocaust का पास किया गया। अब जो है आज जिलादेश महदय जी के पास अफार्च शोल्प दे में। ज जिलादेश महदय जी में अगला जो अधंष का उन्मादय जी के मादेश जोगा। इसका मान यस्तन से इसका चैन करेंगे कि हमने किसको जो है जर्च बनाना है कि भाजपा स्मर्थिब मात्र भाजपा स्मर्थिब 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 स्मर्थि के परदा नहीं है ना भाजबा का परस्ट परदा है मगर यह मैं स्परस्ट कहता हूँ कि इसमें जो उमीदवार ठेक होगा उसका चैन सभी इसना से अगर करेंगे उसमें पार्टी का कोई भी लेने नहीं है